नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 11 अप्रैल सन 2023 है। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। युवाओं के लिए आइस स्टोर कीपर के पदों पर भर्ती, बारहवीं पास करे अप्लाई। Haryana में गर्मी की दस्तक, 10 स्थानों पर 35 डिग्री से ज्यादा तापमान पहुंचा, 10 दिन तक बारिश के कोई आसार नहीं, 17 अप्रैल से सताएगी गर्मी। Haryana में बड़ा प्रशासनिक फेरबदल, 50 आईएएस अफसरों का ट्रांसफर, 9 जिलों के डीसी भी बदले। रेलवे यात्रियों के लिए जरूरी सूचना, दिल्ली रेवाड़ी रूट पर 2 दिन तक नहीं चलेंगी ट्रेनें, बताएंगे पूरी खबर। सेना भर्ती के लिए सीडब्ल्यू यानी एंट्रेंस एग्जाम 17 से लेकर 26 तक Haryana, दिल्ली और चंडीगढ़ में बनाए गए केंद्र। करनाल पहुंचे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, घरौंडा मंडी का किया दौरा, किसानों से की बातचीत। सोने चांदी में आई बड़ी गिरावट, कैरेट के हिसाब से देखिए गोल्ड की कीमत, बताएंगे पूरी खबर। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में मौसम ने एक बार फिर से करवट बदली है। राज्य के 10 स्थान ऐसे चिन्हित किए गए हैं जहां का अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। मेवात जिले के मंडोखला में दिन का तापमान सबसे ज्यादा यानी सैंतीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। चंडीगढ़ मौसम विभाग ने आने वाले 10 दिनों तक बारिश नहीं होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग की माने तो अगले 5 दिनों में अधिकतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होगी। Haryana के कुछ जिले ऐसे हैं जहाँ पैंतीस डिग्री सेल्सियस के पार अधिकतम तापमान पहुंच गया है। इनमें अम्बाला, हिसार, महेंद्रगढ़, सिरसा, गुरुग्राम, रेवाड़ी, जींद शामिल है। मौसम विभाग का कहना है कि तापमान बढ़ने के साथ ही तेज हवाएं भी चलेंगी। गर्म नहीं होने के कारण इन हवाओं को लू नहीं कहा जा सकता। Haryana में तापमान 35 डिग्री के पार पहुंचने की प्रबल संभावनाएं हैं। मौसम विभाग ने अप्रैल से जून तक न्यूट्रल स्थिति बने रहने की संभावना जताई है। अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान दिल्ली ने स्टोर कीपर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। जो भी इन पदों के लिए इच्छुक है वे अपना आवेदन भेज सकते हैं। आपको बता दें कि यह भर्ती रेगुलर आधार पर की जाएगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों पर भर्ती के लिए इच्छुक है वे अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकता है। आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 अप्रैल 2023 तय की गई है। आवेदक बारहवीं पास होने चाहिए तथा अंग्रेजी टाइपिंग में 30 शब्द या हिंदी टाइपिंग में 25 शब्द प्रति मिनट की गति होनी चाहिए। दिव्यांग उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर अट्ठाईस वर्ष के बीच तय की गई है। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को ऑफलाइन आवेदन करने होंगे। उम्मीदवारों से विनम्र निवेदन है कि भर्ती के लिए आवेदन करने से पहले आधिकारिक विज्ञापन अवश्य देख लें। Haryana सरकार ने पुलिस महकमे के बाद बड़े स्तर पर आईएएस अधिकारियों की जिम्मेदारियां बदल दी हैं। 50 आईएएस अफसरों के ट्रांसफर के साथ ही 9 जिलों के डीसी भी बदल दिए हैं। वरिष्ठ आईएएस अधिकारी साकेत कुमार को उत्तर Haryana बिजली वितरण निगम यानी यूएचबीवीएन में मैनेजिंग डायरेक्टर यानी एमडी लगाया गया है। उन्हें करनाल डिवीजन कमिश्नर की जिम्मेदारी भी दी गई है। इसके अलावा अशोक कुमार गर्ग को हिसार नगर निगम का कमिश्नर नियुक्त किया गया है।
आईएएस अफसर मनदीप कौर को फतेहाबाद का डीसी बनाया गया है। फतेहाबाद के मौजूदा डीसी जगदीश शर्मा को कैथल का डीसी लगाया गया है, जबकि अम्बाला की डीसी डॉक्टर प्रियंका सोनी को पंचकुला का नया डीसी लगाया गया है। वहीं आईएएस अफसर अजय कुमार रोहतक के नए डीसी होंगे। इसी तरह वीरेंद्र कुमार दैया को पानीपत, प्रदीप कुमार को नूह, मोनिका गुप्ता को महेंद्रगढ़, मोहम्मद इमरान रजा को रेवाड़ी और प्रशांत पवार को अम्बाला में डीसी बनाया गया है। Haryana में बढ़ते पारे के बीच पानी के संकट से निपटने के लिए सरकार ने मेगा प्लान तैयार किया है। Haryana के जन स्वास्थ्य एवं सहकारिता मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल की अध्यक्षता में हुई रिव्यू मीटिंग में पेयजल संकट पर चर्चा की गई। मीटिंग में तय किया गया कि पेयजल संकट से निपटने के लिए स्पेशल कमेटी बनेगी। इसके साथ ही स्टेट लेवल पर मॉनिटरिंग सेल भी बनाया जाएगा। प्रभावित जिलों के लिए अलग अलग मोबाइल नंबर भी जारी किए जाएंगे। मीटिंग में जन स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि राज्य के हर क्षेत्र में पेयजल के लिए पुख्ता इंतजाम किए जाएं। यदि किसी भी क्षेत्र से पानी के पीने की समस्या उनके संज्ञान में आती है तो तुरंत प्रभाव से उसका समाधान किया जाए। मीटिंग में तय हुआ कि गर्मी के मौसम में पेयजल की समस्या के समाधान के लिए ब्लॉक, उपमंडल, जिला व राज्य स्तर पर विशेष निगरानी समितियों का गठन किया जाए। उनके मोबाइल नंबर भी जारी किए जाए ताकि आवश्यकता पड़ने पर उन अधिकारियों से संपर्क किया जा सके। यदि किसी भी अधिकारी ने पेयजल की समस्या को हल्के में लिया तो उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसके लिए वे व्यक्तिगत स्तर पर भी फील्ड में भ्रमण करेंगे। Haryana में पानी को लेकर हालात गंभीर हो गए हैं। राज्य के तीन हजार इकतालीस गाँव ऐसे चिन्हित किए गए हैं जहाँ पानी का संकट है। इसके अलावा एक हजार नौ सौ अड़तालीस गाँव में भूजल गंभीर स्थिति में पहुंच गए हैं। इन हालातों को देखते हुए राज्य सरकार के साथ ही केंद्रीय एजेंसियां भी अलर्ट मोड पर आ गई हैं। Haryana में कोरोना लगातार अपने पांव पसारता जा रहा है। कोरोना दो हफ्तों में दो जिलों से 19 जिलों में फैल गया है। 24 घंटे की बात करें तो अभी तक 428 रिकॉर्ड मरीज मिले हैं। सबसे चिंताजनक बात यह है कि राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या में तेजी से विस्तार हो रहा है। सूबे में अब 1819 एक्टिव मरीजों की संख्या पहुंच गई है। सिर्फ तीन जिले ऐसे हैं जहां एक भी एक्टिव मरीज सक्रिय नहीं है। इनमें महेंद्रगढ़, नूंह और फतेहाबाद शामिल है। Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का कहना है कि इस बार का यह वेरिएंट बहुत ही माइल्ड है और इससे ज्यादा कोई घबराने की बात नहीं है। लगभग केवल 25 मरीज अस्पताल में हैं और बाकी सब घर पर इलाज करा रहे हैं। अनिल विज ने कहा है कि कोरोना को लेकर हमने कोई ज्यादा सख्ती नहीं की है। केवल 100 से ज्यादा भीड़ भाड़ वाले क्षेत्रों में लोग मास्क अवश्य लगा लें। स्वास्थ्य कर्मियों को मास्क लगाने के लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं। पूरे Haryana के बराबर अकेले गुरुग्राम में 940 सक्रिय मरीज हैं। रेवाड़ी में अभी एक कोरोना का मरीज शामिल है। Haryana के रोहतक स्थित स्थानीय भर्ती कार्यालय के निदेशक कर्नल दीपक कटारिया ने बताया कि भारतीय सेना में 2023-24 भर्ती के लिए ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस एग्जाम यानी CEE Haryana, दिल्ली और चंडीगढ़ के कई परीक्षा केंद्रों पर 17 से लेकर 26 अप्रैल तक आयोजित किया जाएगा। परीक्षा केंद्रों के शहरों में दिल्ली, फरीदाबाद, गुरुग्राम, चंडीगढ़, अंबाला और हिसार शामिल है। भारतीय निदेशक ने बताया कि ज्वाइन इंडियन आर्मी की वेबसाइट पर सफलतापूर्वक अपना पंजीकरण करवाने वाले उम्मीदवारों को सेना द्वारा परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का लिंक एसएमएस और ईमेल पर पहले ही भेज दिया गया है। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि भर्ती प्रक्रिया के दौरान निजी अकादमी सहित किसी को भी अपने मूल दस्तावेज न सौंपे ताकि दलाली की गतिविधियों का शिकार होने से बचा जा सके। कड़ी मेहनत करें और अपने प्रयासों से फिजिकल टेस्ट अवश्य क्वालिफाई करें।
Haryana के करनाल की घरौंडा अनाज मंडी का सोमवार शाम मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने दौरा किया। इस दौरान उन्होंने किसानों से बातचीत की। मुख्यमंत्री ने मीडिया के सामने माना कि बेमौसमी बारिश की वजह से फसलों में नुकसान हुआ है और सबसे ज्यादा नुकसान सरसों में हुआ है। बरसात के कारण ही मंडी में गेहूं की आवक से देरी हुई है। फसलों में नुकसान के आकलन को लेकर खेतों का भी दौरा किया गया है और मंडियों का भी जायजा लिया जा रहा है। खेतों में बरसात के कारण किसानों की फसलें जमीन पर बिछ गई और फसल बिछने के बाद उनकी चमक कम हो गई है। इस साल नुकसान की मात्रा पिछले साल से कम नहीं है। किसानों से अपील है कि गेहूं को सुखाकर अवश्य मंडियों में लाएं। लोगों की सहूलियत के लिए शुरू किया गया परिवार पहचान पत्र यानी ट्रिपल पी अब गले की फांस बन गया है। दिव्यांग से लेकर बुजुर्ग तक धक्के खाने को मजबूर है। यहां तक कि डीसी ऑफिस आने के बाद भी उनकी समस्या का समाधान नहीं हो पा रहा है। तीन तीन महीने से लोग धक्के खाने को मजबूर हैं। किसी का बीपीएल तो किसी का राशन कार्ड कट गया है। परिवार पहचान पत्र में गड़बड़ी होने से बुजुर्गों और दिव्यांगों को पेंशन तक नहीं मिल पा रही है। लोग अब सरकार से सवाल पूछने लगे हैं कि आखिर इस समस्या से कब छुटकारा मिलेगा। कर्मचारी समस्या का समाधान करने के बजाय e Disha dot G O V dot in पर अपनी शिकायत दर्ज कराने का सुझाव देकर चलता कर रहे हैं। ट्रिपल पी यानी परिवार पहचान पत्र के चलते इनका बीपीएल कार्ड व राशन कार्ड की सुविधा बंद हो गई है। अंधेर गर्दी का आलम यह है कि परिवार पहचान पत्र में इनकम को सत्यापित करने वाले लोग गरीबों के घरों का भौतिक सत्यापन किए बिना ही अपनी मर्जी से इनकम चढ़ा दी है। Haryana के नारनौल में कांग्रेस नेता एवं विधायक किरण चौधरी ने कहा कि अगर कांग्रेस को सत्ता में लाना है तो सभी कांग्रेस नेताओं को साथ मिलकर चलना होगा। अगर कोई किसी की टांग खींचेगा तो निश्चित रूप से दूसरा भी उसकी टांग खींचेगा। ऐसे में सरकार बनाना असंभव हो जाता है। सभी कांग्रेसी नेताओं को एक साथ आना होगा। किरण चौधरी सोमवार को नारनौल में कांग्रेस कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रही थी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस बहुत बड़ा संगठन है और इसके अनेक दिग्गज नेता भी हैं, लेकिन टांग खिंचाई करने से किसी को फायदा नहीं पहुंचेगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा प्रदेश सरकार ने ऐसे अनेक काम लागू किए हैं जिससे केवल पब्लिक परेशान हो रही है। उन्होंने कहा कि प्रॉपर्टी आईडी से लेकर पूरा प्रदेश दुखी है। उनकी सरकार आएगी तो प्रॉपर्टी आईडी और फैमिली आईडी दोनों ही बंद कर देगी। उन्होंने कहा कि श्रुति चौधरी भिवानी महेंद्रगढ़ से एमपी का चुनाव अवश्य लड़ेंगी। रेल से सफर करने वाले यात्रियों के लिए एक जरूरी खबर सामने आ रही है। रेलवे ने एक अधिसूचना जारी करते हुए बताया कि पालम और बिजवासन के बीच मरम्मत कार्य की वजह से 16 और 18 अप्रैल को दिल्ली रेवाड़ी रेलवे लाइन पर सुबह से शाम तक 10-10 घंटे ट्रेनें बाधित रहेंगी। ऐसे में इस रूट पर सफर करने वाले यात्रियों को दो दिन तक परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। बता दें कि दिल्ली रेवाड़ी रेलवे लाइन से रोजाना करीब पिचहत्तर एक्सप्रेस और पैसेंजर ट्रेनों का आवागमन होता है। इनमें हजारों की संख्या में लोग सफर करते हैं। पालम बिजवासन रेलवे लाइन के नीचे सीमेंट ब्लॉक्स आदि लगाने का काम यानी सौंदर्यीकरण का काम किया जा रहा है। इस वजह से 16 और 18 अप्रैल को 10-10 घंटे के लिए इस रूट पर ट्रेनें बंद कर दी गई हैं। 16 और 18 अप्रैल को इस निर्धारित समय के दौरान इस रूट पर न तो कोई ट्रेन आएगी और न ही कोई जाएगी। रेलवे द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर रात साढ़े सात बजे तक इस रूट पर ट्रेनों का संचालन बंद रहेगा। इन दो दिनों में Garib Rath, Howrah express, Ajmer express, Porbandar express, Ala Hazrat express समेत कई अन्य ट्रेनें भी प्रभावित रहेंगी।
बिना अग्निशमन यंत्र लगाई थ्रेसिंग मशीन की एंट्री जींद में पूरी तरह से बंद कर दी गई है। ऐसा इसलिए किया गया है कि गेहूं कटाई के दौरान थ्रेसिंग मशीन से निकली चिंगारी किसानों के पीले सोने को बर्बाद कर देती है। ऐसी घटनाओं से बचने और आग पर तुरंत काबू पाने के लिए थ्रेसिंग मशीन पर अग्निशमन यंत्र लगाना जरूरी किया गया है ताकि आग पर तुरंत काबू पाया जा सके। बिना अग्निशमक यंत्रों के फसल कटाई से जुड़े संयंत्रों को जींद जिला में एंट्री नहीं दी जाएगी। बावजूद इसके अगर फसल कटाई से जुड़ी मशीन या फिर संयंत्र पर अग्निशमक उपकरण नहीं लगा है तो उसके खिलाफ वायु एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इसको लेकर जिलाधीश ने जिला में धारा 144 को लागू कर दिया है। आगजनी की घटनाएं फसलों में न हो, इसको लेकर जिला प्रशासन द्वारा कुछ कदम उठाए गए हैं। जिला में गेहूं कटाई मशीनों को अग्निशामक संयंत्र के साथ ही एंट्री मिलेगी। संयंत्र न लगे होने पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। Haryana कांग्रेस 14 अप्रैल को सोनीपत में बड़ी रैली करने जा रही है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 132वीं जयंती पर कांग्रेस सेक्टर 23 साइबर थाने के पास संविधान बचाओ महारैली का आयोजन करेगी। यह रैली राहुल गांधी की केंद्र सरकार के खिलाफ छिड़ी लड़ाई को लेकर की जाएगी। महारैली के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अडानी को निशाने पर लिया जाएगा। प्रदेश की भाजपा जजपा सरकार पर भी कांग्रेस हमला बोलेगी। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा को मुख्य अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया है। प्रदेशाध्यक्ष उदयभान ने बताया कि रैली को राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा भी संबोधित करेंगे। कांग्रेस का हाथ से हाथ मिलाओ अभियान अंतिम चरण में है। चौदह अप्रैल को यह अभियान पूरा हो रहा है। पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व की ओर से साफ किया गया है कि इस कार्यक्रम में किसी भी तरह की गुटबाजी सामने नहीं आनी चाहिए। रैली में वर्तमान में सांसद और विधायक भी मौजूद रहेंगे। उम्मीद है कि राहुल गांधी के नाम पर एक बार फिर से Haryana कांग्रेस एकजुट होकर दिखाएगी। इससे पूर्व राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में भी कांग्रेस एकजुट दिखाई दी थी। भले ही यात्रा में कांग्रेसियों के दिल न मिले हों, लेकिन सभी दिग्गजों को राहुल की यात्रा के नाम पर एक होना पड़ा था। कोरोना से बचाव की तैयारियों को परखने के लिए सोमवार को प्रदेश भर के अस्पतालों में मॉक ड्रिल की गई। इस दौरान प्रदेश के कुछ अस्पतालों में खामियां भी नजर आई। जींद में नागरिक अस्पताल में आईसीयू काम नहीं कर रहा था। इसके अलावा ऑक्सीजन प्लांट भी खराब मिला। भिवानी के नागरिक अस्पताल में आईसीयू व आइसोलेशन वार्ड के बाहर डोनिंग एरिया, जहां पर चिकित्सकों व स्वास्थ्य कर्मियों के पीपीई किट पहनने का स्थान है, अव्यवस्थित मिले। आइसोलेशन वार्ड में मरीजों को भर्ती करने के लिए चार मंजिल तक बिना स्ट्रक्चर के ले जाया गया। वहीं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज अम्बाला में रियलिटी चेक करने के लिए खुद मैदान में उतरे। अम्बाला छावनी अस्पताल के आईपीडी ब्लॉक के बाहर से उन्होंने डायल 112 और एम्बुलेंस के टोल फ्री नंबर पर फोन कर रियलिटी चेक किया, जो दुरुस्त मिली। वहीं नारनौल सिविल अस्पताल में उपायुक्त ने खुद मॉक ड्रिल की स्थिति का जायजा लिया। यहाँ मॉक ड्रिल के नाम पर स्वास्थ्य विभाग ने खानापूर्ति की। पहले ही सभी उपकरणों की जांच की जा चुकी थी। मौके पर केवल ऑक्सीजन प्लांट चलवाकर देखा गया। आईसीयू में भी मॉक ड्रिल के दौरान किसी भी डॉक्टर व अन्य कर्मचारियों के हाथ पर ग्लव्स नहीं मिले। वहीं चरखी दादरी में मॉक ड्रिल के पहले ही दिन सिविल अस्पताल की ऑक्सीजन पाइपलाइन का वाल्व खराब मिला। निजी स्कूलों में विद्यार्थियों के दाखिले करने में स्कूल मुखियाओं की मनमानी के खिलाफ सोमवार को शिक्षा विभाग की विभिन्न टीमों ने हिसार में छापा मारकर कार्रवाई की। एनसीईआरटी की किताबों की जगह प्राइवेट प्रकाशन की किताबें विद्यार्थियों को बेचते हुए पाए गए। स्कूलों के मुखिया विद्यार्थियों को एक ही दुकान से स्कूल की वर्दी व पुस्तकें खरीदने के लिए बाध्य करते हुए मिले। शिक्षा विभाग की टीम ने पांच स्कूलों को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांग लिया है। अधिकतर स्कूलों में पहली कक्षा से लेकर पांचवी कक्षा तक की पुस्तकें प्राइवेट प्रकाशक की मिली। छठी से लेकर नौवीं क्लास की कई पुस्तकें ऐसी मिली जिनकी कीमत करीब दो दो हजार रूपए थी।
निजी स्कूल मुखिया द्वारा ऐसे प्राइवेट प्रकाशक की किताबें लगवाई गई है, जिनकी किताबें बाजार में आसानी से उपलब्ध नहीं है। पुस्तकों के मूल्य भी अपनी मर्जी से लिखे गए हैं। कुछ स्कूल ऐसे भी मिले जिनके परिसर में ही किताबों की दुकान खुली मिली। उन दुकानों पर निजी प्रकाशन की किताबें रखी हुई पाई गई। नियमों को ताक पर रखकर स्कूलों में प्राइवेट प्रकाशक की पुस्तकें विद्यार्थियों को देने वाले एक ही दुकान से स्कूल से वर्दी खरीदने के लिए, पुस्तकें खरीदने के लिए बाध्य करने वाले पांच स्कूल संचालकों को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांग लिया है। सभी स्कूलों की रिपोर्ट निदेशालय को भेज दी गई है। रिपोर्ट आने के बाद में स्कूलों के खिलाफ आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। भारतीय शेयर बाजार में हफ्ते के पहले कारोबारी दिन मामूली तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स तेरह अंक की बढ़त के साथ उनसठ हजार आठ सौ छियालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में ग्यारह अंकों की बढ़त रही, यह सत्रह हजार छह सौ चौबीस के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के तीस में से सत्रह शेयरों में तेजी और तेरह में गिरावट देखने को मिली। अडानी ग्रुप के सभी दस शेयरों में तेजी देखने को मिली। सराफा बाजार में सोने चांदी की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। सराफा बाजार में सोना पाँच सौ पचपन रुपए सस्ता होकर साठ हजार अड़सठ रुपए पर आ गया है। वहीं चांदी की कीमत में भी गिरावट देखने को मिली है। ये तीन सौ आठ रुपए सस्ती होकर तिहत्तर हजार आठ सौ छप्पन रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई। एक रिपोर्ट के अनुसार इस साल के आखिर तक सोना पैंसठ हजार रुपए प्रति दस ग्राम तक जा सकता है। एक डॉलर का रेट इक्यासी रुपए अठानवे पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।